हाई गाईज वेलकम टुदा नेहा शर्मा शो गाईज आप अभी वे अपनी ही चानल पर हैं बस इसका नाम बदल गया है जहां सुनते हैं आप कुछ नसुनी कहानिया इंजॉय करते हैं इंकरडबल इंडिया के कुछ बहतरीन नजारे और साथ ही साथ गुन-गुनाई जाते ह आज हम चलेंगे वेशिक एम क्यूर एंड गाईज आपसे एक रिक्वेस्टिक प्लीज वीडियो को वर्टी के लिए देखेंगा क्योंकि कर मैं हॉले जोंटली डालती तब थम्नेल नहीं नहीं लत पाता और उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्स्क्राइब कर आपको वीडियो को लिए पूरे लेखेंगे एक रिदेखेंगे लिए रो तब आपको वीडिविकेशन दिलती है और रो रो यह एच्छे खाती नहीं लाइज की लॉंग जर्नी हो गई थी क्योंकि हम गय थे वाई रावंगला एंड नामची क्योंकि रावंगला में करने जा रहे हो तो गाइस सबसे पहले हम निकले गैंग टॉक से रावंगला की और आप जो देख रहे हैं वह सी का रास्ता है और देखिए चार तरफ पहाड़ी है और यह फ्रंट केट है बिल्कुल चहां पर बुद्धा स्लीपिंग बोजिशन में हैं और देखिए अब हम जा रहे हैं बुद्धा पार की और गाइस एक अच्छा खासा लंबा रास्ता था मगर बहुत ही शांदार था बहुत ही खुबशूरत तो देखिए बहुत बड़ा पार के बहुत बड़ा और यहां से पूरा हमें गोल घूमते हुए जाना तो यह देखिए सामने करीब से बुद्धा की एक आप से शेयर करने जा रहे हो और एक इंपोर्टन बात आपको बताते हो कि यह जो वावल आप देख रहे हैं ऐसे सेवन वावल बिलकुल उस मंदिर में आगे आगे रखे हुए थे बुद्धा के आगे जो कि हमारे डेली लाइफ के एट इंपोर आपके नीचे एक छोटा सा गेट नजर आएगा तो अब हम उसी के अंदर जा रहे हैं और यह देखियों इसके अंदर का नजारा है तो नहीं है तो यहां पर तो इतना कुछ खास नहीं मिला कुछ पेंटिंग जरूर थी लेकिन इतनी खास नहीं थी तो हमने वेल कि अब हमें यहां ही से वापस जाना है क्योंकि हमें लगातार पापा के कॉल आ रही थी कि तुम लोग बहुत देर लगा रहे हो तो हम एक बर फिर से निकल पड़े और अव हम जा रहे थे चार धाम की और एंगाइस मैं आपको यहां पर इवी बता तो कि जो हमारी टेक्सी पर बहुत है थे वह बहुत ही अच्छी ड्राइविंग की और उन्होंने बहुत कोपरेट किया क्योंकि मेरी ममा को मुशन सिखनास है और गाइस साथ की साथ उन्होंने बहुत सारा एंड़ें किया वना 9-Hours की जरनी सच में तफ हो सकती थी बढ़ बगाउस अच्छी जरनी इसको नहीं इसको दोरे तोरे ने बटा नहीं युम कört़गा से शुगकनी बोलके तोरे मम्ने नाय जटी महरा उर्म क verballyu जाए उन्हीं हता है FIFA मा साडली मासली करें इसको में माञ ग्यूं किसी को भी अगर इनका नंबर चाहिए तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ लीजेगा वैसे भी यहां के लोकल लोग जब हिंदी मोलते बहुत अच्छा रखता है आप देख सकते हैं और हम जा रहे हैं सीधा मंदिर की और यह बहुत अच्छा लगा यहां आकर तो आप में आपको सीधा लिकर चलती हूं मंदिर के फ्रांडन में अच्छा रूम देख रहे हैं आपको यहां पर बहुत सारे भी लेंगे और सभी के अंदर चोटी चोटी शिवलिंग है मुझे अंदर से फोटो लेनी की जाथ बिलकुल नहीं थी और यह देखिए बड़ी इसी शिवजी की मूरती यही हमारा चारधाम और यह इसका प्रां उनके अंदर बहुत सारे शिवलिंग है अब यह देखिए मेन मंदिर जो की है विश्वेश्वरा जोतर लिंग देखिए अभी कुछ देर में मैं आपको अंदर ले चलूंगी वैसे तो गाइस उंदर वीडियोग्राफी करनी की यह फोटो लेनी की बिलकुल भी इजाजत नहीं है फिर भी मैंने चोरी-चोरी बनाने की पोशिष्टी की है तो वही आपको मैं शो करूंगी और साधक लेड़ी नहीं हो पाएगा थोड़ी दिर में मंदिर के अंदर लेके चलते हूं और यह देखिए सामने हैं नंदी जी जो बिलकुल मंदिर की और फेस करके बैट अनुबूती हो रही थी और देखिए देखिए सामने आपको फिर से गुम्मत दिख रही होगी चोटा सा रूम वह उसमें भी चोटे-चोटे शेवलिंग है और सभी के अंदर पुझारी जी हैं तो बिलकुल भी वीडियोग्राफी करने की तो इजाज़त नहीं थी और बह बहुत सारे सभी के अंदर शेवलिंग है एक तो इतना प्यारा था कि एक ही गोले के अंदर चोटे-चोटे शेवलिंग थे अब मैं आपको यहां से डिरेक्ट लेकर चलते हो मंदे की और यह देखिते मंदर सामने में नट्राज की मूटें गाइस बहुत ही डरते-डरते ब यहां पर देखेंगी कि नंदी और जो शेर हैं बिलकुल आमने सामने बैठे हुए है अभी आप देखिएगा इस पेंटिंग में देखिए है ना इतना फूपसूरत चलिए और फिर से हमने परिक्रमा लगाते हुए आगी की ओर बढ़ना है और मैं आपको सामने दिखाऊंगी दूर से ही एक शिविलिंग है जोहां पर एक अब एक लंबी गंटी जैसी चीज थी उससे दूद्ध चढ़ाना था वह बहुत फुक्त रखा मैं पास से तो नही से खापाऊंगी देखिए यह थी नट राज की मूर्तिगवर फिर से आब देखिए सामने आपको बिखाऊंगी जोहां से रोशनी आ रही है यह श्रिविलिंगा है तो कि मैंने थोड़ा दूर से ही लिया है गाइस यह वह रेस्टरोन था जो की चार धाम के अंदर ही है और यहां पर बहुत ही अच्छा लंच किया प्योर वेजिटेरियन है यह चार धाम के अंदर ही मिलेगा आपको बहार भी जाने के जरुरत नहीं है तो यह है अंदर से खाना खाया और खाना बहुत ही टेस्टी था बहुत ही जादा मजा आया हमें और इसके अगर आप तो इसके बाद हो अपने नेक्स्ट अस्टानेशन या निताज लिंक यो बढ़ गए और वह मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगी कि हम कहां रुके और कहां कहां हो में और यह बहुत ब्यूटिफुल सी वीडियो होने वाली है तो तब तक के लिए अपना बहुत स झाले हैं तो के लिए और यह बहुत सबक्रीब तक कि वेगेरशन तो कि वेगेर बया नेक्स के लिए।